ज़रूरी नहीं है कि प्रेगनेंसी में ही पीरियड मिस हो जाते हैं। प्रेगनेंसी के अलावा भी कई ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से पीरियड मिस हो जाते हैं। आज हम उन्हीं कारणों के बारे में बात करेंगे जिन कारणों की वजह से पीरियड मिस हो जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Prakash Shakya और आप देख रहे हैं doctor smart health care. Period को हम मासिक धर्म, माहवारी एवं MC के नाम से भी जानते हैं। प्रत्येक महिलाओं का सही समय पर प्रत्येक महीने पीरियड आना बहुत ही ज़रूरी होता है। यदि किसी कंडीशन में MC नहीं आती है या फिर पीरियड नहीं आता है तो महिलाओं के दिमाग में बस यही ख्याल आता है कहीं मैं pregnant तो नहीं, मुझे प्रेगनेंसी तो नहीं है। आज हम इन्हीं मिथ्यों को दूर करने के लिए आज हम बात करने वाले हैं कि किन कारणों के वजह से भी पीरियड मिस हो जाता है। सबसे बड़ा कारण होता है MC ना आने का mansik Tanav. यदि महिलाएं ज़्यादा mansik Tanav में रहती हैं, बहुत ज़्यादा tension लेती हैं, तो उसके कारण उनके जो हार्मोन्स होते हैं वो अनबैलेंस हो जाते हैं, जिसके कारण MC ना आने का ये सबसे बड़ा कारण हो जाता है। ज़रूरत से ज़्यादा exercise करना, जो महिलाएं बहुत ज़्यादा exercise करती हैं, सुबह शाम exercise करती हैं या किसी गेम के प्रति बहुत ज़्यादा रुझान रखती हैं या गेम्स खेलती हैं, तो उन महिलाओं का पीरियड मिस होने का भी एक बहुत बड़ा कारण होता है जो exercise है। diabetes भी एक बहुत बड़ा कारण है MC ना आने का। जिन महिलाओं को blood sugar बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है या बहुत ज़्यादा नीचे हो जाता है blood sugar, तो उन महिलाओं को भी MC मिस होने का ये बहुत बड़ा कारण बन जाता है। यदि आपको pcos की प्रॉब्लम है यानी Polycystic ovary syndrome की प्रॉब्लम है, तो भी आपको क्या होता है कि जो हार्मोन्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बदलाव होते हैं, ऊपर नीचे होते रहते हैं, जिसके कारण से आपको MC मिस हो जाती हैं या फिर बहुत लेट आते हैं या फिर आते ही नहीं कई कई महीनों तक। तो ये pcos भी एक बहुत बड़ा कारण होता है इसका। thyroid की प्रॉब्लम है, उसके कारण भी आपको MC नहीं आती है, आपकी जो MC होती है वो बहुत ज़्यादा लेट हो जाती है, क्योंकि उस जो हार्मोन्स होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस हो जाते हैं, जिसके कारण MC आने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। यदि आपको khoon ki kami है, बहुत ज़्यादा जिनको खून की कमी होती है, anaemia डिसीज़ होती है, anaemia की प्रॉब्लम होती है, उन महिलाओं को भी MC लेट हो जाती है या फिर आती नहीं है, दो दो तीन तीन चार चार महीने MC नहीं आती है, तो ये anaemia जो खून की कमी होती है वो भी एक बहुत बड़ा कारण होता है। इसके अलावा यदि आप गर्भनिरोधक गोलियों का सेवन अधिक करती हैं, काफ़ी समय तक करती हैं, तब भी आपको MC होने का कारण एक बन जाता है कि आपकी MC लेट हो जाती है। तो ये सारे कारण हो सकते हैं। इसके अलावा यदि शरीर का वजन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है या शरीर का वजन बहुत ज़्यादा कम हो रहा है, तब भी आपको MC आने में देरी हो सकती है। इसके अलावा आपकी उम्र काफ़ी हो गई है और आप Menopause की ओर जा रही हैं, आप तब भी आपको MC डिस्टर्बेंस हो सकती है, काफ़ी लेट हो सकती है। तो ये Menopause भी एक बहुत बड़ा कारण होता है। इसके अलावा यदि हार्मोनल संतुलन ठीक तरह से नहीं हो पा रहा है किसी भी तरह का, क्योंकि महिलाओं और लड़कियों में सबसे ज़्यादा hormone संतुलन होता है वो बिगड़ता है। जो जिन महिलाओं को Menopause का समय आता है उनका भी, और जो जो पहली बार जो period आता है जिन लड़कियों का, उनका भी जो हार्मोनल संतुलन होता है ना वो बिगड़ जाता है, जिसके कारण ये भी एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है MC ना आने का। यदि आपका period सही समय पर नहीं आ रहा तो आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं। ज़रूरी नहीं होता है कि यदि आपका period सही समय पर नहीं आ रहा है तो आप pregnancy हो, आपको आप pregnant हो। इसके अलावा इन कारणों के वजह से भी period मिस हो जाता है। यदि आपको ये कंटिन्यू आपको मिस होने की प्रॉब्लम बनी रहती है MC, तो आप किसी गायनिकोलॉजिस्ट डॉक्टर को दिखाएं, जो महिला की जो डॉक्टर होती हैं उनको दिखाएं, ताकि आपकी जो MC की जो प्रॉब्लम बनी रहती है ना वो सही समय पर MC हो जाए। क्योंकि period अगर MC सही समय पर नहीं होता है, period सही समय पर नहीं आता है ना, तो ये जो pregnant होने की जो प्रॉब्लम होती है ना, ये भी सबसे बड़ा कारण बन जाती है। इसलिए आप गायनिकोलॉजिस्ट डॉक्टर को दिखाएं, जो अच्छी डॉक्टर होती हैं उनको दिखाएं, ताकि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करें, आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगों को भी इस वीडियो के बारे में जानकारी मिल सके। आपका दिन मंगलमय हो, आप सदा खुश रहें, सदा स्वस्थ रहें। यदि आप Facebook पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को लाइक कर लीजिए, और यदि आप YouTube पर देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि health से संबंधित वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें। Thank you very much.